explore India with Vikas में आपका स्वागत है। आज हम अमरनाथ यात्रा के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में स्थित अमरनाथ हिंदुओं का एक प्रमुख तीर्थ स्थल है। अमरनाथ को तीर्थों का तीर्थ भी कहा जाता है, क्योंकि यहीं पर भगवान शिव ने मां पार्वती को अमरत्व का रहस्य बताया था। आषाढ़ पूर्णिमा से शुरू होकर रक्षाबंधन तक पूरे सावन महीने में होने वाले पवित्र हिमलिंग दर्शन के लिए प्रतिवर्ष लाखों लोग अमरनाथ आते हैं। अमरनाथ गुफा लगभग डेढ़ सौ फुट में फैली हुई है। इसी गुफा के एक कोने में एक ऐसी जगह है जिसमें टपकने वाली हिम बूंदों से लगभग 10 फुट ऊंचा शिवलिंग बनता है। श्रावण पूर्णिमा को यह अपने पूरे आकार में आ जाता है और अमावस्या तक धीरे धीरे छोटा होता जाता है। अमरनाथ गुफा में आज भी कई श्रद्धालुओं को कबूतरों का एक सफेद जोड़ा भी दिखाई दे जाता है, जिन्हें अमर पक्षी कहते हैं। ये पक्षी भी शिव जी की अमर कथा सुनकर अमर हो गए थे। यदि आप अमरनाथ के हिम शिवलिंग के दर्शन करने की योजना बना रहे हैं तो हम इस वीडियो में आपको यह बताएंगे कि आप इस यात्रा को बिना परेशानी के कैसे संपन्न करें। अमरनाथ यात्रा की तैयारी का सबसे पहला चरण है कि आप अमरनाथ यात्रा के लिए रजिस्ट्रेशन कराएं, जिसे यात्रा परमिट भी कहते हैं। श्री अमरनाथ जी श्राइन बोर्ड प्रतिवर्ष अमरनाथ यात्रा के लिए पूरे देश में लगभग साढ़े चार सौ बैंक शाखाओं के जरिए रजिस्ट्रेशन करता है। यह रजिस्ट्रेशन हर साल सामान्यतः अप्रैल महीने से शुरू होता है। यह registration Punjab National Bank, Jammu Kashmir Bank, Yes Bank आदि बैंकों की अधिकृत शाखाओं से करवाया जा सकता है। इन बैंक शाखाओं की जानकारी श्री अमरनाथ जी श्राइन बोर्ड की वेबसाइट पर उपलब्ध रहती है। यात्रा परमिट फीस केवल पचास रुपये ही होती है। रजिस्ट्रेशन कराने के लिए आपको किसी मान्यता प्राप्त डॉक्टर अथवा मेडिकल अथॉरिटी द्वारा जारी स्वास्थ्य प्रमाण पत्र अर्थात मेडिकल सर्टिफिकेट भी देना होता है। तेरह वर्ष से कम और पिचहत्तर वर्ष से अधिक आयु के लोगों तथा छह सप्ताह से अधिक समय से गर्भवती महिलाओं को इस यात्रा की अनुमति नहीं होती है। यदि आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराए बिना ऑन स्पॉट रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं तो आप जम्मू, श्रीनगर, बालटाल, चंदनवाड़ी, नुनवान आदि जगहों पर पहुंचकर इस यात्रा के लिए रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। अब यदि आप यह सोच रहे हैं कि जम्मू, श्रीनगर या चंदनवाड़ी पहुंचकर तत्काल रजिस्ट्रेशन कराकर यात्रा शुरू कर देंगे तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। यदि आप जम्मू या श्रीनगर पहुंचकर ऑन स्पॉट रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो आपको यात्रा परमिट पाँच से दस दिन बाद का ही मिलता है। इस स्थिति में आप पाँच से दस दिन तक वहाँ क्या करेंगे? वहाँ रुकने का खर्च भी बहुत ज़्यादा आएगा। इसलिए हमारी आपको सलाह है कि आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के द्वारा ही यात्रा परमिट प्राप्त करें। इससे यह होगा कि आप अपनी यात्रा को बिना किसी परेशानी के सही तरह से प्लान कर पाएंगे।
एक महत्वपूर्ण बात आप और याद रखें, जब आप अमरनाथ यात्रा का रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरते हैं तो उसमें यह भी भरना होता है कि आप किस मार्ग से अमरनाथ यात्रा करना चाहते हैं। गौरतलब है कि अमरनाथ यात्रा के केवल दो ही मार्ग हैं, एक पहलगांव जो चंदनवारी से होकर जाता है तथा दूसरा बालटाल से। पहलगांव मार्ग से अमरनाथ गुफा की दूरी 48 किलोमीटर है तथा बालटाल से अमरनाथ गुफा की दूरी 14 किलोमीटर है। अब आपके दिमाग में यही विचार आ रहा होगा कि आप तो बालटाल वाले रास्ते से ही अमरनाथ गुफा की ओर जाएंगे। यह बात सही है कि अमरनाथ गुफा तक बालटाल से कम समय में पहुंच सकते हैं क्योंकि यह रूट बहुत छोटा है, लेकिन यह याद रखें कि बालटाल वाला रास्ता बहुत ज़्यादा कठिन और सीधी चढ़ाई वाला है, इसलिए इस रूट से बहुत कम लोग अमरनाथ गुफा की ओर जाते हैं। इस रूट से बुजुर्गों को तो जाने की मंजूरी ही नहीं है। इस रूट पर ट्रैकिंग के जानकार लोग ही जाना पसंद करते हैं। आप हिमलिंग के दर्शन करने के उपरांत लौटते समय बालटाल रूट से आ सकते हैं क्योंकि इस रूट से उतरना थोड़ा आसान है। इसलिए हमारी आपको सलाह है कि आप पहलगांव वाले रास्ते से ही अमरनाथ गुफा की ओर यात्रा करें। पहलगांव रूट अमरनाथ यात्रा का सबसे पुराना और ऐतिहासिक रूट है। इस रूट से गुफा तक पहुंचने में करीब तीन दिन लगते हैं, लेकिन यह ज़्यादा कठिन नहीं है। आप इस रूट से बम भोले का जयकारा करते हुए कब अमरनाथ गुफा पहुंच जाएंगे आपको पता ही नहीं चलेगा। अब आपके सामने यह प्रश्न उत्पन्न हो रहा होगा कि आप अपने शहर से पहलगाम या बालटाल कैसे पहुंचे। तो इसके तीन तरीके हैं, एक सड़क मार्ग, दूसरा है रेल मार्ग, तीसरा है हवाई मार्ग। सड़क के रास्ते पहलगांव पहुंचने के लिए आपको पहले जम्मू तक आना होगा, फिर जम्मू से श्रीनगर तक का सफर बस से करना होगा। श्रीनगर से आप पहलगांव या बालटाल बस या टैक्सी से पहुंच सकते हैं। श्रीनगर से पहलगांव करीब बानवे किलोमीटर और बालटाल करीब तिरानवे किलोमीटर दूर है। दिल्ली से नियमित तौर पर बस सेवा श्रीनगर तक उपलब्ध रहती है। यदि रेल की बात करें तो पहलगांव तक कोई सीधी रेल सेवा नहीं है। आपको अपने शहर से जम्मू तक ट्रेन से आना होगा। जम्मू तक देश के सभी बड़े शहरों से ट्रेनें चलती हैं। जम्मू तक ट्रेन से आने के बाद आपको पहलगांव या बालटाल तक का सफर बस या टैक्सी से करना होगा। जम्मू से सड़क मार्ग से पहलगांव या बालटाल पहुंचने में करीब 12 से 13 घंटे का समय लगता है। अब यदि हवाई मार्ग की बात करें तो पहलगांव से सबसे नज़दीकी एयरपोर्ट श्रीनगर में है। श्रीनगर एयरपोर्ट देश के लगभग सभी बड़े शहरों से जुड़ा हुआ है। श्रीनगर से आप बस के द्वारा भी पहलगांव तक जा सकते हैं, जिसमें करीब ढाई घंटे लगते हैं। इसके अलावा आप टैक्सी से भी पहलगांव पहुंच सकते हैं, इसमें करीब दो घंटे का समय लगता है।
पहलगांव पहुंचने के बाद आप अपनी ऑनलाइन बुक होटल में चेक इन करें। यदि आपने होटल ऑनलाइन बुक नहीं की है तो आप सीधे किसी भी होटल में जाकर रूम बुक कर सकते हैं। चूँकि अमरनाथ यात्रा के दौरान हजारों यात्री पहलगांव में ही ठहरते हैं तथा होटलों में बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है, इसलिए ऑनलाइन होटल बुक करना ज़्यादा अच्छा रहेगा। ऑनलाइन बुक करने पर होटल का प्रतिदिन का किराया लगभग एक हज़ार रुपये ही पड़ेगा, परंतु यदि आप ऑनलाइन होटल बुक नहीं करते हैं तो पहलगांव में ज़्यादा भीड़ होने पर आपसे होटल वाले मनमाना किराया वसूल करते हैं, जो कि प्रतिदिन तीन हज़ार रुपये तक हो सकता है। इसलिए आप ऑनलाइन ही होटल बुक करें। अपनी होटल में चेक इन करने के बाद आप रात का डिनर करने के लिए पास के किसी लंगर में चले जाएं। चूँकि पहलगांव वार्षिक अमरनाथ यात्रा का बेस कैंप है, इसलिए अमरनाथ यात्रा के दौरान यहाँ कई सारे लंगर अर्थात भंडारे चलते हैं। आप इन भंडारों में मुफ्त में स्वादिष्ट भोजन कर सकते हैं। इसके बाद आप अपनी होटल में आकर रेस्ट करें। इस तरह आपका अमरनाथ यात्रा का पहला दिन समाप्त होता है। अगले दिन अर्थात दूसरे दिन आप सुबह जल्दी से तैयार होकर अपनी होटल से चेकआउट करें और चंदनवाड़ी के लिए प्रस्थान करें। यह अच्छी बात है कि पहलगांव से चंदनवाड़ी तक पैदल नहीं जाना पड़ता है। पहलगांव से चंदनवाड़ी तक जम्मू कश्मीर ट्रांसपोर्ट की बस से अथवा टैक्सी या शेयर टैक्सी से पहुंचा जा सकता है। पहलगांव से चंदनवाड़ी की दूरी केवल 16 किलोमीटर है, परंतु सिंगल रोड होने तथा हेवी ट्रैफिक के कारण पहलगांव से चंदनवाड़ी पहुंचने में एक से दो घंटे लग जाते हैं। चंदनवाड़ी से ही अमरनाथ यात्रा की पैदल चढ़ाई प्रारंभ होती है। आप पहलगांव से चंदनवाड़ी सुबह नौ बजे तक पहुंच जाएं तथा अपना अतिरिक्त सामान चंदनवाड़ी में श्राइन बोर्ड द्वारा संचालित क्लॉक रूम अर्थात अमानती गृह में रख दें। इनका किराया दस रुपये प्रति चौबीस घंटे होता है। आप अपने साथ केवल जरूरी सामान जैसे रेनकोट, ग्लव्स, स्वेटर, दवाई, एक या दो जोड़ी कपड़े तथा खाने पीने का सामान ही रखें। यदि आपने अपने कंधे पर टांगने वाले बैग में ज़्यादा सामान रख लिया तो चढ़ाई के दौरान आपके कंधे पर टंगा एक किलो का वजन भी आपको दस किलो का महसूस होगा। चंदनवाड़ी की दुकानों से आप एक लकड़ी खरीद लीजिएगा जो चढ़ने में आपकी बहुत सहायता करेगी। यह याद रखें कि आप अपने यात्रा दस्तावेज जैसे यात्रा का रजिस्ट्रेशन, मेडिकल सर्टिफिकेट तथा आधार कार्ड हमेशा अपने साथ ही रखें, क्योंकि यात्रा के दौरान कई जगह इनकी जांच भी की जाती है। गौरतलब है कि भगवान शंकर जब पार्वती जी को अमर कथा सुनाने ले जा रहे थे तो उन्होंने माथे के चंदन को चंदनवाड़ी में उतारा, अपने शरीर के पिस्सुओं को पिस्सू टॉप पर और गले के शेषनाग को शेषनाग नामक स्थान पर छोड़ा था। ये तमाम स्थल अब भी पहलगांव के रास्ते से अमरनाथ यात्रा में आते हैं।
अब हम इस यात्रा मार्ग के बारे में बात करते हैं। चंदनवाड़ी से आगे चढ़ाई प्रारंभ करने पर पहला पड़ाव पिस्सू टॉप आता है, जो कि चंदनवाड़ी से लगभग तीन किलोमीटर दूर है। पिस्सू टॉप से अगला पड़ाव शेषनाग नामक स्थान आता है। पिस्सू टॉप से शेषनाग की दूरी लगभग 11 किलोमीटर है। शेषनाग से अगला यात्रा पड़ाव महागुनास टॉप आता है, जो कि शेषनाग से लगभग चार किलोमीटर दूर है। महागुनास टॉप से अगला पड़ाव पंचतरणी आता है, जो कि महागुनास टॉप से नौ किलोमीटर दूर है। पंचतरणी से संगम नामक अगला पड़ाव तीन किलोमीटर दूर है। संगम वह स्थान है जहां बालटाल तथा चंदनवाड़ी से आने वाले दोनों रास्ते मिल जाते हैं। संगम नामक स्थान से पवित्र अमरनाथ गुफा की दूरी केवल तीन किलोमीटर है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। चंदनवाड़ी से चढ़ाई करने पर पहला पड़ाव पिस्सू टॉप आता है, जो कि चंदनवाड़ी से लगभग तीन किलोमीटर दूर है। पिस्सू टॉप तक की चढ़ाई थोड़ी कठिन है, परंतु आप रुकते रुकते यदि चढ़ाई करेंगे तो आपको ज़्यादा थकान महसूस नहीं होगी। पिस्सू टॉप पर आप भंडारे में चाय नाश्ता या भोजन करके शेषनाग की ओर चलना प्रारंभ करें। पिस्सू टॉप से शेषनाग की दूरी लगभग 11 किलोमीटर है। पिस्सू टॉप से शेषनाग की चढ़ाई आसान है। शेषनाग तक पहुंचते पहुंचते आपको शाम हो जाएगी। अब आपको शेषनाग में ही रात्रि विश्राम करना होगा। रात्रि विश्राम के लिए आपको शेषनाग में अमरनाथ श्राइन बोर्ड के टेंट में ठहरना होगा। एक टेंट में विश्राम करने के लिए पांच से सात पलंग लगे होते हैं तथा शेषनाग में एक पलंग का एक रात का किराया तीन सौ पिचहत्तर रुपये होता है। पलंग के साथ बिस्तर, कंबल तथा रजाई भी प्रदान की जाती है। शेषनाग में भंडारे अर्थात लंगर में मुफ्त में भोजन करने के बाद आप अपने टेंट में रात्रि विश्राम करें। इस तरह आपका अमरनाथ यात्रा का दूसरा दिन समाप्त होता है। शेषनाग में अगले दिन सुबह उठकर आप फ्रेश होकर लंगर में ब्रेकफास्ट कर लें। ब्रेकफास्ट करने के बाद आप स्नान करने के लिए गर्म पानी की बाल्टी खरीद लें। यहाँ पचास रुपए में गर्म पानी की एक बाल्टी मिलती है। स्नान करने के उपरांत आप नौ बजे तक अपनी आगे की यात्रा प्रारंभ कर दें। शेषनाग से चलकर महागुनास टॉप, जिसे गणेश टॉप भी बोलते हैं, आता है। यह शेषनाग से लगभग चार किलोमीटर की दूरी पर है। यह एक बर्फीला दर्रा है। इस जगह के बारे में कहा जाता है कि कई बार तो यहाँ ऑक्सीजन इतनी कम हो जाती है कि माचिस भी नहीं जलती है। परंतु अमरनाथ यात्रा के दौरान यदि आप रुकते रुकते तथा आराम से चलेंगे तो आपको ऑक्सीजन की कमी कभी भी महसूस नहीं होगी। यदि आपको रास्ते में कोई स्वास्थ्य संबंधी परेशानी हो तो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स अर्थात बीएसएफ के डॉक्टर जगह जगह फ्री मेडिकल कैंप में तैनात रहते हैं, जो आपकी तत्काल मदद कर देंगे। महागुनास टॉप पर पहुंचकर आप चाय पीकर आगे की यात्रा जारी रखें।
महागुना स्टॉप के बाद अगला स्पॉट पीयूष पत्री आता है, जहां आप लंगर में भोजन कर लें। भोजन के उपरांत आप पीयूष पत्री से पंचतरणी की ओर प्रस्थान करें। गौरतलब है कि पंचतरणी काफी चौड़ी घाटी है, जिसमें पांच नदियों की धाराएं बहती हैं। आप लगभग चार से पांच बजे तक पंचतरणी पहुंच जाएंगे। रात्रि विश्राम आपको यहीं करना होगा। पंचतरणी में आप लंगर में भोजन करने के बाद टेंट में जाकर अपने पलंग पर विश्राम करें। पंचतरणी में पलंग का किराया तीन सौ पिचहत्तर रुपये होता है। इस तरह आपका अमरनाथ यात्रा का तीसरा दिन समाप्त होता है। अगले दिन अर्थात चौथे दिन आप सुबह गर्म पानी से नहाकर तथा चाय नाश्ता करके अपनी यात्रा प्रारंभ कर दें। पंचतरणी से संगम नामक अगला यात्रा पड़ाव तीन किलोमीटर दूर है। संगम वह स्थान है जहां बालटाल तथा चंदनवाड़ी से आने वाले दोनों रास्ते मिल जाते हैं। संगम पर दोनों रास्तों के दर्शनार्थी होते हैं, इसलिए बहुत ज्यादा भीड़ रहती है। संगम से अगला पड़ाव अमरनाथ की पवित्र गुफा ही है। संगम से थोड़ा आगे बढ़ते ही दूर पवित्र गुफा दिखाई देने लग जाती है। गुफा के पास पहुंचने के बाद यदि आप स्नान करके हिमलिंग के दर्शन करना चाहते हैं तो वहां प्रसाद की दुकान लगाने वाले 50 से 100 रुपए में आपको गर्म पानी तथा नहाने के लिए जगह भी उपलब्ध करा देंगे। स्नान करने के बाद आप अपने मोबाइल फोन, बेल्ट, पर्स आदि क्लॉक रूम में जमा करा दें तथा दर्शन के लिए लाइन में लग जाएं। एक से दो घंटे में आपको आराम से हिमलिंग के दर्शन हो जाएंगे। दर्शन करने के बाद आप क्लॉक रूम से अपना मोबाइल तथा अन्य सामान वापस ले लें। यह बात भी याद रखें कि गुफा के भीतर फोटोग्राफी की अनुमति नहीं होती है। इसके बाद आप गुफा के पास लगे कई सारे लंगरों में से किसी भी लंगर में भोजन कर लें। भोजन करते करते आपको दोपहर के तीन बज जाएंगे। आप चाहें तो रात्रि विश्राम गुफा के पास के टेंट में कर सकते हैं, परंतु हमारा आपको सुझाव है कि आप वापस पंचतरणी में जाकर रात्रि विश्राम करें, क्योंकि पवित्र गुफा बहुत ऊंचाई पर स्थित है, जिसके कारण इस स्थान पर ऑक्सीजन की कमी होती है तथा ठंड भी बहुत अधिक होती है। आप आराम से दो से तीन घंटे में पंचतरणी पहुंच जाएंगे। आप पंचतरणी के लंगर में भोजन करने के बाद अपने टेंट में विश्राम करें। इस तरह आपका अमरनाथ यात्रा का चौथा दिन समाप्त होता है। अगले दिन अर्थात पांचवें दिन आप सुबह नहाने तथा नाश्ता करने के उपरांत पंचतरणी से चंदनवाड़ी की ओर प्रस्थान करें। नीचे उतरने में आपको बहुत कम समय लगेगा तथा आप शाम के पहले ही चंदनवाड़ी पहुंच जाएंगे। चंदनवाड़ी पहुंचकर आप टैक्सी अथवा शेयर टैक्सी से पहलगांव जाएं। पहलगांव में आप किसी लंगर में रात का भोजन करें तथा अपने द्वारा बुक ऑनलाइन होटल में रेस्ट करें। छठे दिन आप सुबह का ब्रेकफास्ट करें तथा अपने गृह नगर की ओर प्रस्थान करें। यदि आपके पास एक दो दिन का अतिरिक्त समय हो तो आप श्रीनगर, पहलगांव तथा गुलमर्ग घूम आइए, क्योंकि कश्मीर आए और श्रीनगर तथा गुलमर्ग नहीं देखा तो एक कसक हमेशा आपके दिल में रह जाएगी। गुलमर्ग में आप गंडोला राइड का भी आनंद लीजिएगा। कश्मीर के टूरिस्ट प्लेसेस की जानकारी के लिए आप हमारा कश्मीर टूर गाइड वीडियो जरूर देखें।
अमरनाथ यात्रा से जुड़ी प्रमुख बातें इस प्रकार हैं। फर्स्ट है, बिना यात्रा परमिट मिले आप अमरनाथ यात्रा पर न जाएं। सेकंड है, हमेशा अपने साथ यात्रा परमिट, आधार कार्ड तथा मेडिकल सर्टिफिकेट रखें। थर्ड है, आपके पूरे ग्रुप में से कम से कम एक मेंबर के पास बीएसएनएल की पोस्टपेड सिम ज़रूरी है, क्योंकि कश्मीर में जाते ही आपका मोबाइल कम्युनिकेशन बंद हो जाएगा, क्योंकि कश्मीर में केवल बीएसएनएल पोस्टपेड सिम ही चलती हैं। तो इस स्थिति में आप अपने शहर के बीएसएनएल ऑफिस से पोस्टपेड सिम ज़रूर ले लें। यात्रा समाप्ति के उपरांत आप पोस्टपेड सिम बंद करवा दीजिएगा। नेक्स्ट है, इस यात्रा में अच्छी क्वालिटी के तथा हेवी ग्रिप वाले कम वजन के वाटरप्रूफ जूते ज़रूर पहनें। नेक्स्ट है, अपने साथ रेनकोट, हाथ के दस्ताने, मंकी कैप तथा थर्मल वियर ज़रूर रखें। नेक्स्ट है, आवश्यक मेडिसिन्स इस यात्रा में अपने साथ ज़रूर रखें, जैसे पैरासीटामोल, विक्स, ग्लूकोज, सर दर्द की टेबलेट, खांसी की दवाई तथा पैर दर्द ठीक करने के लिए मूव या वोलिनी स्प्रे आदि। नेक्स्ट है, अपने बैग में कुछ चॉकलेट, बिस्कुट, ड्राई फ्रूट्स तथा पीने का पानी हमेशा रखें। नेक्स्ट है, अपनी पीठ पर टांगने के लिए वाटर प्रूफ बैग जरूर रखें। नेक्स्ट है, इस अमरनाथ यात्रा की सुरक्षा का जिम्मा भारतीय सेना तथा बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का होता है, इसलिए आप उनके द्वारा दिए गए हर आदेश का पालन करें। यदि आप इन बातों का ध्यान रख लेंगे तो आप अमरनाथ यात्रा बिना किसी विघ्न के संपन्न कर पाएंगे। यदि आप घोड़े अर्थात पोनी पर बैठकर यह यात्रा करना चाहते हैं तो आप घोड़े पर बहुत ज़्यादा सावधानी से तथा सतर्कता से आगे की ओर झुककर बैठे, क्योंकि कहा जाता है कि सावधानी हटी और दुर्घटना घटी। अब हम इस छः दिन की अमरनाथ यात्रा के कुल खर्च की बात करते हैं। चार लोगों का अपने गृहनगर से चन्दनवाडी तक आने जाने का टैक्सी, बस तथा ट्रेन का कुल किराया आठ हज़ार रुपये। चार लोगों का दो दिन का होटल का किराया पच्चीस सौ रुपये। चार लोगों का चार दिन का टेंट में बेड का किराया पंद्रह सौ रुपये। चार लोगों का छः दिन का भोजन का कुल खर्च मुफ्त, क्योंकि हम लंगर तथा भंडारे में ही भोजन करेंगे। चार लोगों का अमरनाथ यात्रा का अधिकतम कुल खर्च बारह हज़ार रुपये। यदि हम इसे चार से डिवाइड करें तो प्रति व्यक्ति अधिकतम कुल खर्च केवल तीन हज़ार रुपये ही आएगा। इस प्रकार आप केवल तीन हज़ार रुपये में शानदार तरीके से अमरनाथ यात्रा कर सकते हैं। तो अब इंतज़ार मत कीजिए, जल्दी ही अमरनाथ यात्रा का प्लान बनाइए। यदि आपको हमारी जानकारी सही तथा उपयोगी लगी हो तो प्लीज़ हमारे channel explore India with Vikas को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।